हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel determination study platform में। आज हम बात करने वाले हैं लेसन वन चल रहा था वास्तविक संख्या के उदाहरण नंबर चार के बारे में। उदाहरण तीन तक हो गया था और सारे क्वेश्चंस भी हो गए थे सभी एक्सरसाइज के, तो आप जा कर के प्लेलिस्ट में सभी वीडियो को देख सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं उदाहरण नंबर चार के बारे में। उदाहरण चार के क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कराएंगे। देखिए क्वेश्चन हमारा, एक मिठाई विक्रेता के पास 420 काजू की बर्फियाँ और 130 बादाम की बर्फियाँ हैं। वह इनकी ऐसी ढेरियाँ बनाना चाहता है कि प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या समान रहे। एक ऐसी ढेरी, देखिए काजू काजू की बर्फियाँ 420 है, बादाम की बर्फियाँ 130 है, और वो ऐसी ढेरी बनाना चाहता है जिसमें कि मतलब प्रत्येक ढेरी में बर्फियों की संख्या समान हो। ये ढेरिया बर्फी हो, ये ढेरिया बर्फी की परात में न्यूनतम स्थान घेरे, और वह चाहता है कि ये जो बर्फिया है, बर्फी बर्फी है, परात में न्यूनतम स्थान घेरे। इस काम के लिए कितने, इस काम के लिए प्रत्येक ढेरी में कितनी बर्फियाँ रखी जा सकती हैं, ये हमें ज्ञात करना है कि प्रत्येक ढेरी में वो कितनी बर्फियाँ रखेगा ताकि वो प्रत्येक परात को न्यूनतम स्थान घेर भी लेगी और जो बर्फियों की संख्या होगी दोनों में मतलब दो काजू और बादाम की समान होगी। तो हालांकि इस प्रश्न को, ऐसे प्रश्न को करने के लिए अनेकों सारी विधियां होती हैं, लेकिन आप क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, बोर्ड परीक्षा का एग्जाम देना है आपको, तो आपको क्या करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके इसे ज्ञात करना है, क्योंकि ये जो लेसन है वास्तविक वास्तविक संख्या या यूक्लिड विभाजन पर ही आधारित है। हालांकि इसके लिए बहुत सारी विधियाँ हैं, हो सकता है, और आप कमेंट करके कहेंगे तो और भी सारी विधियाँ हम आपके लिए बता देंगे, लेकिन इस प्रश्न को करने के लिए आपको बेस्ट रहेगा यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम विधि। तो हल करते समय हम क्या करेंगे, हमको करना क्या है देख लीजिए थोड़ा सा इतने बड़े प्रश्न को हम एक रिव्यू देते हैं कि आपको करना ये है कि 420 130 का एचसीएफ ज्ञात करना है। चौंक गए कि इतने बड़े प्रश्न का एचसीएफ कैसे हो सकता है। हाँ, एचसीएफ ज्ञात करना है, आपको पता चल जाएगा कि कितनी बर्फियाँ, मतलब कितने कितने बर्फियों का ढेरी बनेगा। ठीक है, तो चलो कितनी कितनी बर्फियाँ रखनी पड़ेगी प्रत्येक ढेरी में। तो चलिए हम देखते हैं इसका एचसीएफ कैसे निकलते हैं। ठीक है, अब एचसीएफ का मतलब ये मत समझिएगा कि एचसीएफ हम जैसे छोटे छोटे क्लास में करते थे वैसे नहीं, नहीं, आपको यूक्लिड विभाजन विधि से ही एचसीएफ ज्ञात करना है। तो उसको ज्ञात करने के लिए सबसे पहले आपको रफ करना पड़ेगा। रफ में आपको क्या करना पड़ेगा, एचसीएफ ज्ञात करना पड़ेगा, जैसे कि भाग विधि से करते थे। 420 को अंदर रखते हैं और जो छोटा है 130 इसको बाहर रखते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हम यहाँ पे लिख देते हैं। सबसे पहले हम लिख देते हैं कि यूक्लिड विभाजन, ये तो आपको रफ में करना है, रफ कार्य है। ठीक है, ये रफ कार्य है और यहाँ पे ये फेयर कर रहे हैं हम, लिखेंगे सबसे पहले यूक्लिड विभाजन प्रमेय से। यूक्लिड विभाजन प्रमेय क्या कहता है, ए बराबर बी क्यू प्लस में आर, यानी कि भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल धन शेषफल। और देखिए यहाँ पे अब देख सकते हैं कि चार सौ, चार सौ बीस में और एक सौ तीस में कौन बड़ा है, चार सौ बीस बड़ा है, तो चार सौ बीस ए होगा और ये एक सौ तीस बी होगा, यानी कि इसको हम भाज्य बोलते हैं और इसको भाजक बोलते हैं। अगर हम इससे डिवाइड करते हैं, इससे डिवाइड करते हैं तो तीन बार में जाएगा, ये हो जाएगा तेरह तिया का उनतालीस, यानी कि तीन हज़ार तीन सौ, सॉरी तीन सौ नब्बे, ठीक है। जीरो हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा बारह में से नौ जाएगा तो तीन बचेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब एक सौ तीस को अंदर लाएंगे, यानी एक सौ तीस को अंदर लाते हैं और तीस से अगर इसमें डिवाइड करते हैं तो ये कितने बार में जाएगा, चार बार में जाएगा, ठीक है। चार तीन का बारह, एक सौ बीस हो जाएगा और यहाँ पे बचेगा एक, यानी दस बचेगा, ठीक है, और ये एक एक जीरो हो जाएगा। अब देखिए इस तीस को अंदर लाएंगे तो तीस अगर अंदर आएगा तो कितनी बार में भाग जाएगा, तीन बार में जाएगा, तीस हो जाएगा और इसका जो शेषफल आएगा वो जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो जब शेषफल जीरो आ जाए तो इसके ऊपर वाली जो भाजक होती है, जो भाजक होता है उसे ही तो हम एच सी एफ कहते हैं, यानी कि एच सी एफ हमें प्राप्त हो गया दस, ठीक है, एच सी एफ दस प्राप्त हो गया। अब हम यूक्लिड विभाजन में कैसे रखते हैं इसको, बस ऐसे ही एक ही जगह पे हम क्या रखेंगे, पहली चरण में, कई चरण में जब तक जब तक चरण में जीरो ना आ जाए तब तब तक उस चरण को हम लिखते हैं यूक्लिड विभाजन में। तो देखिए यहाँ पे भाज्य चार चार सौ बीस है तो चार सौ बीस रखेंगे ए के जगह पे, ए के जगह पे बराबर है तो बराबर लिख देंगे, बी के जगह पे भाजक लिखना होता है तो भाजक एक सौ तीस है तो एक सौ तीस लिख, लिख देंगे। अब गुणा में इन दोनों के बीच गुणा का संबंध है तो गुणा लिख दिया हमने। उसके बाद से हमें भागफल लिखना होता है, भागफल यहाँ पे तीन है तो तीन लिख दिया। उसके बाद से धन शेषफल, तो इस भाग इसको इसमें भाग किया तो शेषफल ये आया तीस आया है, तो यहाँ पे शेषफल की जगह पे तीस लिख देंगे। उसके बाद भी हमें यहाँ पे और एक चरण प्रस्तुत किए हैं यहाँ पे, यानी एक चरण किए हैं, जब तक जीरो नहीं आ जाता है तब तक ये करना पड़ता है। तो देखिए इसमें कौन बड़ा है, तीस बड़ा है कि एक सौ तीस बड़ा है, एक सौ तीस बड़ा है तो एक सौ तीस को हम भाज्य के जगह पे लिखेंगे, बराबर में भाजक के जगह पे हम तीस लिखेंगे और गुणे में भागफल के जगह पे चार और धन में शेषफल के जगह पे दस लिखेंगे, ठीक है। ऐसे ही एक चरण और है, यहाँ देखिए दस और तीस में कौन बड़ा है, तीस बड़ा है तो तीस यहाँ पे एक जगह पे लिखेंगे और दस भाजक है तो यहाँ पे लिखेंगे बी के जगह पे इंटू क्यू के जगह पे हम क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे भागफल क्या है तीन, तीन लिखेंगे, धन में शेषफल क्या है जीरो। और जब शेषफल जीरो आ जाए, जीरो आ जाए तो वहाँ का जो भाजक होता है, इस लास्ट चरण का जो भाजक होता है वही हमारा एच सी एफ होता है। तो लिखेंगे अतः 420 तथा 130 का एच सी एफ बराबर दस है, दस है, ठीक है, दस है। अतः इस काम को करने के लिए, यानी कि पूछा था ना कि उस काम को करने के लिए प्रत्येक ढेरी में कितनी बर्फियाँ रखी जा सकती हैं, तो लिखेंगे अतः इस कार्य को, अतः इस कार्य को करने के लिए प्रत्येक ढेरी में दस दस बर्फियाँ रखी जा सकती है। बस इतना आपको लिख देना है, आपका पूरा पूरा नंबर मिल जाएगा और आपका आंसर यहाँ पे मिल गया है कि एच सी एफ हमारा दस आ गया, ठीक है। यहाँ पे जो भाजक होता है, अगर जीरो यहाँ पे है, भाजक होता है ना, वही हमारा होता है एच सी एफ। तो दस इस दोनों का एच सी एफ है, यानी कि दस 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 बर्फियाँ अगर ढेरी में रखते हैं तो समान रूप से रखा जाएगा और प्रत्येक ढेरी में वस्तुओं की संख्याएं क्या होंगी, समान रहेंगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम्पल के साथ। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए। Thank you.